झारखंड के पलामू में कल की हिंसा के बाद तनाव का माहौल है। पांकी इलाके में आज भी धारा 144 लागू की गई है। इंटरनेट सेवा बाधित है, यानी कि बंद है। लेकिन इस मुद्दे पर सियासत भी शुरू हो गई है। AIMIM के चीफ असदुद्दीन ओवैसी ने पलामू में बवाल के बाद झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को इसके लिए जिम्मेदार ठहराया। ओवैसी ने कहा कि सोरेन ने संघ परिवार को अपना एजेंडा चलाने का मौका दे दिया है। ओवैसी ने पूछा, जब जामा मस्जिद के सामने पहले कभी भी तोरण द्वार नहीं लगा तो इस बार वहां पर तोरण द्वार लगाने की कोशिश क्यों हुई?
पुलिस थाने में बैठकर इस बात को तय कर लिया गया कि जामा मस्जिद के सामने गेट नहीं बनाई जाएगी, क्योंकि वहाँ कभी गेट नहीं बनी और जिस जगह पर बनती थी वहाँ पर बनाएंगे शिवरात्रि के लिए। और अचानक फिर उसके बाद लोग जमा होते हैं और मस्जिद पर पत्थर फेंकते हैं, चार लोगों को घायल कर देते हैं, दो घर जला देते हैं, मोटरसाइकिल जला देते हैं, गाड़ी जला देते हैं। ये नाकामी, सरासर नाकामी, खुली नाकामी है वहाँ की जो रूलिंग पार्टी है। और आपकी नाकामी हुई और संघ परिवार की कामयाबी हो गई कि आपने उनको अपना एजेंडा मुकम्मल करने का पूरा मौका फराहम कर दिया आपने। बताइए, कभी वहां पर जामा मस्जिद के सामने आपने कोई द्वार लगाया था? नहीं लगाया कभी आपने।
दरअसल कल की हिंसा के बाद पूरे इलाके में पुलिस और सुरक्षा बल के जवान मुस्तैद कर दिए गए हैं। आसपास के थानों से पुलिस पांकी थाना क्षेत्र में तैनात कर दी गई है। अधिकारियों का कहना है कि अब हालात पूरी तरह से कंट्रोल में हैं।
एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट पलामू हूँ। अभी स्थिति बहुत सामान्य है, सभी तरह से नियंत्रण कर लिया गया है।
रात भर आप लोगों ने निरीक्षण किया, मॉनिटरिंग की है, क्या कुछ देखने को मिला?
जी बिल्कुल, रात भर हम लोगों ने गश्ती की है। पुलिस प्रशासन चारों बगल पूरे पांकी क्षेत्र में जिस प्रकार से एक सौ चौवालीस धारा लगी है उसका कड़ाई से पालन करवाया जा रहा है और अभी नियंत्रण में है चीज़ें, किसी प्रकार के कोई मूवमेंट पीछे नहीं है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।